आपको नहीं मालूम नहीं कि मैंने उस दिन किस तरह दिल कड़ा करके आपको रिष्टे से इंकार किया ये इसलिए मैंने ये पैगाम आपके जरीए भिजवाया था ताकि उनको आपकी बात में वज़न महसूस हो देख लो एड़िटाइजिंग वालों ने चार दे रखके हाँ जोड़ दी तो वो दो उसे चिप्रासी रख रहे थे माशाला बड़े जहीन लोग हैं वो मुझे तो खास तौप पर उनसे मिलना चाहिए प्लीज आप उसका कुछ करें न कमसकर मेरी और आपकी खातिरी से ठीक है उसे को किसी अखबार में बता और प्रिंटिस चला जाए इस तरह से काम भी सीखता रहेगा और उस लोगों से मिलने का शौख भी पूरा होता रहेगा अखबार का काम कितना मुश्किल है पता है आपको जी काम तो कोई भी आसान नहीं है अत्ता के घर का काम काच आप उसके लिए कुछ प्लीज करें प्लीज उसे काओ के अपने रोजगार की जमीन में खुद होगे और उससे वो सिफार शीबे साखियं चीन लो अजी आप से आख्या की बीबी जी घर पे नहीं है आप जाएं और साब जी क्यों मेरी मुखरी के पीछे पढ़ गरीब के आप चले जाएंगी खुदा के लिए चले जाजे साब जी भी आनवाले हैं खुदा जी एक फ़कीद था जी मागने वाला अच्छ अब उन्हे का है खाना जी बता गए मुझे के तुम लोगों ने रिष्टा तो उड़ दिया है और को ताजा ख़बर बताओ अब उन्हे का है कि हम इसे का हो कि ये घर छोड़ दे असलाम खाली जाएंगी वालेकों सलाम खेरियसे हो हाँ जी हामद जी मेरे बेटे हाजी क्या परोग रहा हमें मेरे बच्चे का बोगोड़़そう हो उनके फोटोकापिया कर वा रहा हूँ बेटा इतनी फोटोकापिया उनकी ना करवा के असल लख भी घिस जाए फोटोकापिया करवा कर वा के बोगोड़़ज़ शायदा इसी की बज़ा से इक्ज़द कर रहू वरना मेरा प्रोग्राम तो आज कुछ और ही था ये लो चाहे अम्मा जी है कप तो आज क्या है कप अम्मा जी है कप जब ये मौझूद यहां होना तो पूरी देश रहा दिया कर आए हाए बोलते रहा ना रहा करो हर वक्त तो उसके पीछे पढ़े रहा तो मैं चाची चुप करके रहा है अबू का ख्याल है कि आपको अख़बार जोइन कर लेना चाहिए वो एप्रेंटिक्स भी रखते हैं चलो जो सुबा अख़बार पढ़ने को मिल जाता ता ना ये पहुच गया तो वह भी नहीं मिलेगा आई बेटी महा इसे कुछ मिलेगा भी कि नहीं खाला जान आप मिलने जुल्ने की गर्दान को छोड़ें वैसे भी आपका वाँ बड़े लोगों से मिलने का शौब ओ एक देटी इसके तो पैर ही नहीं कहीं जंते ये तो टिकता ही निक एक जगा मैं जो एक जग्यक नहीं टिकता हूना इसमें भी किसी ताकत का हाता है मैं आपको बता दू तो बाहर चले जा कमरे से मुलक से मुलक से कौन बाहर जाएगा अल्pflichtना नाòng? अब तो प्रटॉल निकल आया अब देखना के दूर दराज के मुलकों से लोग यहां पर नोकरी करने आ करेंगे आए सद्के जहूं आगागा जा जा अब बागागा जा दूर जाओ जाओ और अपनी जिंगी का आगाज करो अच्छा खराजां मैं चलती हूँ बैठा ना चाय तो पीलो नहीं अमें इंतजार कर रही होगी अच्छा खुदा हाफिस जी आप फरमाए जिनाब वो अगर राश्निंग डेपार्मेंट में नोकरी मिल जाए तो आपके नवादिश होगी आप अखबार नहीं पढ़ते आप कहीं और पता करें अच्छा जी वो अभी तक बच्छा स्कूल में दाखिल नहीं हुआ मेरे भाई एक ही शेहर में एक स्कूल से दूसरे स्कूल में माईग्रेशन ज़रा मुश्किल से होती है जी आप फरमाएं जी वो महग मतविलास आजा हूँ मेरे मतलब है मुझे याकुछ साब में भेजाएं सलाम निम्बर भाई वालेकमा सलाम आई तश्रीफ रखें क्या है जिसका जवान बेटा सबर करें सबर करें बहल जी आप ज़कात के लिए दर्खास लाएं अच्छा आप यूँ कीजिए आप पर्ची लेगे भाई मिम्बर भाई हम तो हार गए हार गए हाँ कोई मुकदमा बगएरा भाई बेकारी और मुकदमे में क्या फरक है मेरा बेटा बेकार है बढ़ी टक्रे मारी मगर कुछ नहीं बना कुछ नहीं बना कोई मुकरी बगएरा देखी? हाँ अखवाँ में जगह है तो फिर आप यूँ कीजिए के अपने लड़के को साथ ले आए मैं उसे देख भी लूँगा और दर्खास पे भी चंद हरफ लिख दूँगा मिम्बर भाई तुम्हे एक पर्ची दे दो अल्ला तुम्हें लाखों पर्ची ने देगा है तुम्हें याद नी है के मैंने लंबी लाइन में लगके और सड़ी धूप में तुम्हें बोट दिया था याद है ना जी बड़ी मेहरबानी आप यूँ कीजिए कल किसी वक्त लड़के को साथ ले आए लड़का तो साथ आया है हाँ बाहर खड़ा हाथ ठलाए शरम के मारे नहीं आ रहा है तो फिर बुलाए बर्फुर्दार को बुलाए जी अच्छा मैं बुलाई हानी जी बीबी आप फरमाए मिंबर साहब मुझे भी एक पच्ची दे दे किस लिए वो नर्स की नौकरी के लिए बेहतर जी सर जी असलाओ लेकूम तुम अगर मैंने हमारी वालदा से वादा ने किया होता तो सर जी देखे हैं आप हमारे माई बाप हैं आप एक परच्ची किसी अखबार वाले के नाम दे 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 इमान से फ्रंट पेज में डेली आपकी कवरेज होगी अच्छी सी आपके बियान चापेंगे कि मेंबर साथ कच्ची गलियां फकी कर रहे है चोट-चोटी गलियों में भी आप बेहने चला देंगे मैं हर किसम का बियान आपका चापूँगा पिया जी आपका अगर बकरा भी बिमार हो गया न एमान से उसकी भी खबर लगा दूँगा एक तो तुम बोलते बहुत हो अच्छा सर अच्छा तुम यूँ करो के रोजना मा खामोश के दफ्तर चले जो खामोश वहाँ आरिफ साब है उनसे मिलने में खामोश अखबार यह नी अखबार खामोश है और मैं बोल रहा हूँ बस अब खाली हाथ ना लोटाना अल्ला तुम्हारा भला करे मिम्बर भाई इस से पहले क्या करते थे मैं सर जी मेटर करके तो इल्म की प्यास बुजाता रहूं जी बहुत अच्छ कोई तजर्बा मेरा मतलब अखबार का कोई तजर्बा अखबार का तो अल्ला का फजल है जी मैं सुबा सुवेरे जाके तो हमाम में सुर्खी से लेकर तो आखरी खबर तक पढ़ता हूँ यहां तक के पब्लिशर और नाशर का पता भी मेरे पास होता है जी अखबार में कभी लिखा है हाँ जी मैंने कई दफ़े लिखा है लेटर टू एडिटर में मैं लिखता रहूँ मगर सर जी मैंने जितने लेटर लिखे हैं जी अपने नाम से नहीं लिखे, मैंने नाम बदल के लिखे हैं पिया जी किसी बड़े आदमी को इंट्रिव्यू कर सकते हो हाँ जी, हमारे मौले में एक बाबा सौ साल का है काफी बूरा आदमी हैं, मगर मैं मन्जियां बुन के ना तो मेस्टर, यह अमर में बड़े अदमी का नहीं is अच्छा, अच्छा, आप यहनी अमीर अदमी का का है रहरे हैं तो अमीर अदमी तो मेरे एक जानने वाला है हजार रılarपये का बाउंड उसका निकला है पांच लाक रुपया उसने अपने बचों को ले दी है उंचे मर्गाडो वाली मोर्साइकल उन्होंने सिलंसर में से बंस लिए निकार के न सारे मौले में सारा मौला खमोश रहता है ये बड़ा शोर करते हैं सर जी अच्छा अमीर आदमी बड़ा आदमी नहीं होता मैंने तो कई अमीर आदमी देखे हैं सर जी कई फील्ड्स में बड़े आदमीों का मेकाप करके गुसे हुए मगर मैं एक दिन उनको जरूर देह दूँगा ऐसे जैसे पुराना स्वेटर हो देहते हैं और उन में सर जी इतने गुंजल डाल दूँगा कि बाद में कोई शक्स उस उन से स्वेटर नहीं बुन सके बैट जो थैंक यू सर जी अखबार का मतलब उदेड़ना नहीं बलके बुनना होता है जैसे जाल बुनना अखबार का मकसद है लोगों को बाखबर रखना अवाम की राय से भी और हकूमत के नक्ता नजर से भी इससे जो नतीजा निकलता है जिर सर जी नतीज़ जी हमेशा अखबार में निकलता है मेरी बेहान चोटी गुड़ो उसका भी दसमें का नतीज़ा निकला B.A.C. का नतीज़ा निकला हमारे सामने मुंची फाजल का नतीज़ा एक आदमी अखबार में देख रहा था तुम्हारे पर साइकल तो नहीं है मगर जबान तुम्हारी साइकल की तरह ही ने साइकल ले लूगा, मेरे खालों है किस्तों पर मशीन ने और साइकल ले लूगा माँसी आपसे एक दिर्खास रही है कि मेरा जो कारड है न वो आफ जरूर बना दे जो साफी का कारड होता न जि जिस पर एक कराए में रियात होती है एक मिनट एक मिनट गोय है तुम्हारा ख्याल है मैंने तुम्हें आपाइंट कर लिया है जी सर जी महरबानी है कार्ड बनाने में तो कोई आपको इतराज नहीं होना चाहिए कई साथियों के पास देगा यानि तीन अखबारें भी चपती है ना जो उन तीनों के पास ही है सर जी बड़ी रहत होती है हलो जकी साथ मैं एक बंदा भीज रहा हूँ से दो चार रोज ट्रेनिंग दे कर किसी काम पर लगा दीजिए जकी साथ कर रास लेकर जाओ सर जी वो कार्ड का जरूर कर दे क्योंके मेरी फुपब बमारे से अच्छी में जहाँ भीज रहा हूँ अज़ जाए मेरा खाल है कि साथ साथ चाई भी होती चली जाए जी आपसे सवाल यह था पी आजी कि आप ट्रामे में बड़ा हंसाते हैं क्या आप गमगीन है खुद हाँ हर आदमी सारा दिन काम करता है और काम करके शाब को गमगीन हो जाता है उसे हसी चाहिए जी ये तो आपने सही कहा कि हम लोग काम करके गमगीन हो जाते है आखिर इसकी वज़ा क्या है बहुत अच्छा सवाल है आपका देखें हर आदमी की खाइश ये होती है कि काम कोई दूसरा करे खाए वो खुद ये और ये ही गम हमारी पूरी कौम को खाए जा रहा है अगर आप अदाकारना होते है तो फिर आप क्या करते है मैं पागलू अदाकारना होता बहिस सबसे आसान काम यही है पूरे महले के लोग मेरे पास बच्चे लेकर आते हैं कि ये नाक परता है नाकाम सेखता है लिहाज आइस इससे अपने काम के साथ लगा लो तो आपका अपने परस्तारों के लिए कोई पगाम है पलस्तारों के पास पहले ही इतने पैगाम जमा हो चुके हैं पहले वो उन पैगामों को कुछ कर लें तो फिर मैं भी अपना पैगाम भिजवा दूँगा शुक्रिया आपकी आखरी खायश क्या है मेरी आखरी खायश यह है कि इंकम टेस्ट का महकमा बंद हो जाए आपे यह इल्जाम है कि आप ड्रामे में कच्ची और फिकी जुकतें करते हैं और यह निहार ड्रामे में वो ही जुकतें करते हैं कि यानि शारी कैसे खाते हैं और द्याती कैसे खाते हैं यह क्या आप समझते हैं कि हमारा cultural level low हो जाता है इस से नही बात यह है अपना पिपा साब पिया हाँ वो ही अपना पिया साब जिये पिया जैक stunned के अपना बात यह है कि जिस तरह के देसी साइकल पर made in England लिखतो तो फॉरीं लिख जाती है और अंगरेजी में जोगत करो तो उसे कहते है वेट मसलिए ये के तुम्हारा मूँ कौन्स जैसा है और अगर यही हम देसी तरीके से कहेंगे तो कहेंगे तेरा मूँ कुल फीबर का ये अंगरेजी और देसी का चक्कर है और कुछ ने यहने आप यह बता सकेंगे के आपने अपनी फिल्ड में शादे क्योंने की मे funded घर मेरी जन्नत है मेरे दो बच्चे हैं मैं काम गार के सीरा घर आता हूँ उन बच्चों के साथ खेलता हूँ उन्हें पढ़ाता हूँ उन्हें सैर कर आता हूँ गर जन्नक के में मूना है तुम्हे तो यह तक नहीं बता कि तुम्हारे बचे कौन सी कलास में पढ़ते हैं और कौन से स्कूल में पढ़ते हैं देखा मेरी बीवी बड़ी कॉमेडी है मतला हमारा घर जो बड़ा हसी-खुशी का गोल-गपा है अच्छा अच्छा ये बताओ कि तुम्हारे घर की दिवारों का रंकान कॉन सा है देखा घर में कसाटी शुरू होगी घर में सफेदी हो ये पूछ से ने डिस्टेमबर होगी तुम्हाराम से बैठ जाओ यहाँ आज नहीं बैठोंगी कि सारी सारी रात गायब रहते हैं और सुबा आते हैं कि ते मेरी तक शूटिंग है फीलिम डेख लो तो उसमें इसका नाम तक नहीं होता अराम से बाढ़ जाओ नहीं बैठोंगी बस यही पाउज मुझे चाहिए यही पाउज बिलकुल स्टेड़ी यह देखें यह तस्वीर चापी है यह तस्वीर इस तरह चापते हैं इसने लग़ाए कि मेरी बीवी मेरी गिदर कुड कर रही है मुझे मार रही है तो आपका जगड़ा तो हुआ था गर में ओहो मगर खबर तो इस तरह नहीं बनती ना तुम जानते हो यह कितने बड़े आर्टिस्ट है सर जी हर बड़े आदमी के साथ यही सुलूग होता है गर मैं आज ही तुम्हें निकाल दूगा खेर निकालने ही कोई ज़रोत नहीं मैं इसके रिजक से नहीं खेलने आया है हाला कि यह मेरी अज्ज़त से खेल गया है माफिमान गो I'm sorry पिया जी कोई बात नहीं अच्छे जाफ मैं भी आपसे काफी शर्मेंदा हूँ कोई बात नहीं और बात सुनो आएंदर ख्याल लखना पिया जी क्या किया है यह तुमने साथ जी मैं आपको सच्छा ही बताओ मुझे ज़की साब ने काथा के मैगजीन में जरा कॉमेडी डालो ओ कॉमेडी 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 ओमेडी से नहीं संजीदगी से बनती है तश्रीफ ले जाईए थैंक यू सार हेलो ज़की साब ये पिया जी को सिर्फ आप स्टूडियो बेजिए इनका काम सिर्फ इतना है कि ये मालूम करें कौन से फिल्म का इफ्तिता हो रहा है और किस फिल्म की शूटिंग हो रही बस इतना ही काम जी बस उच्च्चा आप के चाहिए खूड़ीर के शुटिंग त已ही थोड़ा है आप इनका का इंक तो जी बूली है ज मैंश्रीजगि भी गॉझ एजिए प्लूँ जी वोली हो जोड़ीर अधरी करता रहां गाता वी रहा है अगर यह है कि हम आपके बड़े फैन हैं, माशाला आप बड़ा चाब ऐसे हैं जैसे आप फिल्मों में आते हैं वो तरसल बात यह थी कि अगर आप कोई टाइम थोड़ा सा ऐसा शूटिंग में निकाल लेते हैं यह तो अच्छा नहीं था आप क्या चाहते हैं? अगाज चाहते हैं तो आप तक कोई तबदीली महसूस कर रहे हैं आगाज और यह जो आप अच्छे आप अच्छे आप इसा करें फुरसत समय लिएगा मैं आप से इतमनान से बैठके आप इंट्रुवी देता है सरा थोड़ से एक आटोग्राफ देते हैं जरा अच्छे हैं मैं बच्छों को तेखा हूँ मेरी फुपो है वो उसके बच्चे जो उन्होंने कापी बनाई है अच्छे अच्छे बड़े बड़े लोगों के वो आटोग्राफ रखें दरसल यह आप सदर की तरफ जाएंगे सरा आटेएं ग्राफ यह एंच्छे इसलिए बच्छेप लोगे सिर्फ में अश्चेछ ने होई क क्यो जाना किया अच्छे फॉर यह एग्रफ शेर क करें यह कुछ है चलते हैं ता तरह चलो जो रहा हुत था सब्लोब जी जो ठीक है तौन श्लालालेकुं जी सब्सक्राइब zapy उसकर काम करते है कर सौट वाक पायद Netflix दो कि व्हõता है उसके लिए इन संवाप यह जो आप अब है यह जो आप अभी मसंदी जो शूटिंग कर रहा है एक तस्वीर आप मुझे देखें जिए दरसल बात यह जो बड़ा पसंद दो इसकी वज़ा है कि मैंने जब पिछले साल आरा हूं के कमेश से लाई देना मेरे अक्सिजेंट नहीं हुआ था था जिए अ अब लड़ाई होती है फिल्म में राइस की कुरेंशी बड़ा निगालो यार यह से क्या मुझे बताइए देखें मैं निकल जाता हूं मैं एक बाइजदल साफ हूं ऐसी कौन सी बात है अगर आप बुरा नहीं पर एक तस्वीर हो जाए है तो हो तस्वीर हो जाए है कोई बात नहीं है कभी अल्ला ताला मेरे को भी ऐसा टाइम लाएगा तो सर्वाबलम हो गई सर्व अची साथ बंगला देश चेले गें यूनिट के साथ असिस्टन बाच्छा जी सर्थ तुमने अपना उसको शिदू लिंग की डेट्स बताई है सर्म मैं तमाम डेट्स लिखव अच्छा और अर्थ ये थी कि मैं इदर आयों हो तफिरा करने के क्लिए कोई शूटिंग हो और यह थाप Woo यह थाथ था नहीं हो रही है अच्छा जी değil तुम तुम बड़ी बात ने करते नहीं हो खंज कि अपना नहीं रह सकते है इस बहिंभी अगर फिलोग जर यख सब ये जो अखबारवले साहब आये हैं, इनकी शकल अच्छी साहब से बहुत मिलती है, सर। जरा देखें, सर। सर। अगर इनको एंगल से शूट करनें, तो काम चल सकता है। तुम बात करके देखें। जी, बात सुनें। जी जिनाब, आप फिल्में काम करेंगे। मैं तो जी, साहबी हूँ जिनाब, फिल्मी अदाकार नहीं हूँ फिलाल। सर, मैंने ये पूछा है कि आप फिल्में काम करेंगे। जिनाब, जब हमारे सीने के अंदर फन का समंदर ठाठे मार रहा था ना। समंदर। जी समंदर, आप वाला नहीं आपका तो था ना, गुलू बाच्छा किसको कह रहा हूँ, ये फन का समंदर था। बस वक्त हमें किसी ने पूछा नहीं है, आर तरफ से आफरें आ रही है। बाच्छा को अगर तुमने ये चांस जंदगी में वेल कर लिया तो तुमारी जिन्दगी बन जाएगी। मेरा तो कोई मेरा मकसद है अतराज नहीं है, चाचा जी मगर पाठ के चीज़ का है। पाठ थाने दार का है। थाने दार का है पिया जी। ठीक है। अन्हेन वातकडियों लाओे। क्या है। वेली गड़, वेली गड़, आएचे। त्यार हो जिल्दी से जार, जिसको त्यार करो जी से जार। आओ जी हो पिया। आओ जी हो जी हो। आओ ठागदेंदाराः! मेरे कारदी दली इसना टपी हो! मैं इतने पूरे पिंग नुह अग ला दियांगा ओए बदमाश्या तुम मेरा ख्याले मेनु पैचान्दा नहीं मैं तिम तिकर गिनांगा अगर तु अपना इरादा ना बदलिया ते मैं तेरा बदन चलनी कर दियांगा खड़ाने लेके शेरे नुमार रागे ठने दला ये दौफ तियनन मार दिता है यो जालमा मेरे निके निके बच्चे ने अजे तमें गुड़ो दिटोलनी भी टोरनी सी मार करना य। कैना वे मेरे शेते विधान कर दित किके विगता जैओने लादा आप मैन आदम मेरा पया जी इमान सा आधा गौणी चब गें पया जी अब बाबा मुझे देर हो ली है प Chief मैं भाव के बाबा मुझे अच अच्व कर, मैं रही गौनी गौली चेलिए ये आपने W.H.O का तरज्मा क्या किया है W.H.O हू हू मैने कौन Who are you आप कौन है हूँ इस ही हूँ इस ही ओ भाई ओ भाई ये वो हूँ नहीं है ये डबल्यू एच ओ हूँ नहीं है बलके ये एक बेहनल अक्वामी अधारे का नाम है जिसका मतलब है वर्ल्ड हैल्थ और्गनाइजेशन ठीक है तुम चाहते क्या मुझने मैं कहा चाहता हूँ जी मैंने क्या होता है मैंने आपको बता दिया वर्ल्ड और्गनाइजेशन भी होगी मगर मैं अंग्रेजी में जरा आपको पता पैदल हूँ मेरी ड्यूटी आप लगा रहे हैं अर्दू सेक्शन में अर्दू सेक्शन जी सर हाँ अंग्रेजी खबरें से शायब तुम्हेरे जिसन पर तफ़र निकलाते हैं ये लोग इसमें कार्ट छाट कर अर्दू की खबरें निकाला जी अच्छा जी सजी ये फरांस का जो बादशाह आ रहा है उदर मेरी ड्यूटी नहीं लग सकती फरांस का बादशाह फरांस में बादशाहत है ओ भाई ओ खुदा के लिए अपनी जन्रन नालेज इंप्रूव करो और क्यों इस सेक्शन के पीछे हाथ धोकर पड़े हो क्यों इस अखबार को बदनाम करना चाहते हो ओ भाई जो मेरी जान तुम कहीं और चले जो मेरा पीछा छोड़े अगर इस सेक्शन में रहना है तो कोई खबर ढूनकर लाओ अच्छा पिया जी अब खबर ढूनकर लाओंगा हमारी तो हर खबर आप गलत का देते हैं न जी वो देखो जहाज से भी तसीरे उतार रहे हैं बोलते क्यों नहीं जवाब क्यों नहीं देता हैं हलो जी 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 इनकारी हो रही है उसी मगरमच के बारे में कल के अखबार में आप पढ़ लीजिएगा रावी में आज कल मचली नजर नहीं आती तुम ने ये नवे गजलंबा मगरमच कहां से देख लिया सर जी मैंने जरा सर्कूलेशन बढ़ाना चाहिए अखबार की सर्कूलेशन सर्कूलेशन इस टेलेफोन की सर्कूलेशन मेरे खून की सर्कूलेशन जो बढ़ गई है इसका जिम्मेदार कौन है हेलो जी कल के अख़बार में पढ़ लीजिएगा मगरमच के बारे में जी हाँ कल मैं कहता हूँ इसका जिम्बदार कौन है सर्जी मैं मैं अपनी तरफ से अच्छी तरफ अपनी तरफ से क्या ख़बर लेकर आए हो तुम हलो जी ये मगरमच से आप खुद ही बात कर लीजए हलो जी सर्जी वोई